तो दोस्तों question है पेट दर्थ को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है ओप्षन अग्रेटर, ओप्षन बेशिफ्टर, ओप्षन सी विस्क या फिर ओप्षन डी स्टॉमक एक तो इसका अंसर गास करने के लिए आपको दी जाता है पान सेकंड का समय तो इसका अंसर होगा option number D, स्टॉमक एक, पेट दर्थ को अंग्रेजी में स्टॉमक एक कहा जाता है तो कि इससे पहले आपको इसका मेनिंग पता था, comment box में जरूर बताएं और मेरे प्यारे साथियों, आज के लिए आपके पास question first है, धकन को इंग्लिस में क्या का जाता है और वहें question second है, कद्दुकस को इंग्लिस में क्या का जाता है, इन दोनों question का मेनिंग comment box में लिखना न भूलें तो दोस्तों, अगर आप इनका मेनिंग नहीं जानते हैं, और आप जानना चाहते हो कि इनका मेनिंग क्या होता है, तो हम पूरी playlist कर लें, discussion box या फिर आई बटन में डार रहे हैं, उस playlist को जरूर चे कर ले, क्योंकि उस playlist में से कई सारी word है, जो हमारी daily life में यूज होते हैं, लेकिन हमें उनके मेनिंग इंगलिस में पता ही नहीं होते, तो उस playlist को जरूर चे कर ले, और लगे हाथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, और बेल आपन को प्रस करना ना भूले, जिससे कि आपको आने वाली सब वीडियो की नोटिफिकेशन टाइन टाइम दिती रहे, हम मारी मुलकाद होगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हलपे बेटाइद देखते रहे और सीखते रहे धन्यवाद